एंटी ए यूजी सिनेट यानि निमिजिनेट डाउलोड इट उन गूगल प्ले स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाव रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटुब चैनल लिमीजिनेट परोगे दोस्तों आज हम एंटी यूजी सिनेट लोजिकल रिजिनिंग के अंदर बात करने वाले हैं डिडेक्टिव और इंडेक्टिव रिजिनिंग की दो हमें समझ में याता कि कौन सा सही है कौन सा गलत है आज की इस वीडियो में आपको बहुत अच्छे तरीके से बताने वाला हूं कि डिडेक्टिव और इंडेक्टिव रिजिनिंग से कोशन हमें किस त्रह से करने हैं आज की अगर आप ये वीडियो देख लेते तो मैं पूर सब्सक्राइब जोब तक सब्सक्राइब को मिलने वाले हैं इसके अलावा भी आपको बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको सब्सक्राइब करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये विताएंगे कि यसे कोशन है जो बार वाल एक्जाम के अंदर रिपीट होते हैं तो दोस्तों देख कि अभी जोइन किजिए हमारा पेड़ कोश्ट क्योंकि निमीजिनेट है तो ज्यारब है ये देखिए डिटेक्टिव और इंडेक्टिव रिजिनिंग के ये हमने नोट्स यहां पे बना रखे हैं और इसमें सबसे पहले एक कोश्टन देखते हैं ताकि आप इसको अच्छे से समझ सके इस टोपिक को ये देखिए इस तरह के हमारे कोश्टन आते हैं इसके अंदर से गल्थ है तो हमें बता नहीं यह देखें यह कोशन काफी confusing करने वाले ना यह सारी की सारी statement हमें समझ में नहीं आ रहे कि कौन सी सही है कौन सी गल्थ है यह देखें यह हमारा जूम 2013 में आया है फिर 2015 के अंदर कोशन आया है यह और उसके बाद में देखें 2016 के अंदर भी आय argument कितने तरह के हो सकते हैं दर्शन सास्तर में तरक कत्रों की ऐसी सरंखला होते हैं जिसके दवारा किसी व्यक्ति या समधाय को किसी बात के लिए राजिक किया जाता है argument क्या होता है? वो कुछ तरक होते हैं जिसके दवारा हम किसी व्यत्ति को किसी बात के लिए मनवाने की कोशिस करते हैं तो इसे हम क्या कहते है? argument कहते हैं और इसमें जैसे यहां पे मुखह रूप से दो हमारे argument माने गए हैं एक हमारा निगमनात्मक तर्क यानि कि deductive argument और दूसरा आगमनात्मक तर्क इन्टेक्टिव आरग्यूमेंट माना गया है और इसमें थोड़ी सी basic जानकर हम ले लेते हैं निगमनातमक तरक निगमन तरक भी बोलते हैं इसको डिडेक्टिव रिजनिंग किसे कहते हैं जिसके अंदर हम नियम बनाते हैं देखिए पहले इसके अंदर क्या होता है नियम सोरी नियम इसमें दिया जाता है पहले हमें नियम बताया जाता है और उसके बाद में हम उस के इनसार यह चैप्टर हमें करना है पहले हमें क्या है फॉर्मुला बताया जाता है उसके बाद में हम उसको समझने की कोशिस करते हैं तो इसके अंदर पहले क्या है नियम बताया जाते हैं उसके बाद में चीजों को समझने की कोशिस करते हैं और यह क्या होते हैं रिजिनिं सत्य को प्रमारिनित किया जाता है प्राई ग्यात सत्य के अधार पर एक ग्यात सत्य का निगमन होता है ठीक है यह चीज आप ध्यान में रखना और एक और जो चीज इसके अंदर ध्यान रखने वाली है यह भी आप ध्यान में रखना यह हमारे एक्जाम के अंदर आई हुई ह पेपर के अंदर ये तीन चीज़े आई हुई है, इन तीन चीज़ों का आप अच्छे से ध्यान में रखना, निसकर्स, जो निसकर्स कंक्लोजन जो कहते हैं न, वो अधार में निहित किसी विवस्तों से अधिक का दावा नहीं करता, यानि कि जो हमारी प्रीम आइसे में जो दवारा ही पुष्ट होता है, जो हमारा कंक्लोजन जो होता है, वो हमारा क्या है, प्रीम आइसे के दवारा ही पुष्ट होता है, ठीक है, ये चीज़ भी आध्यान में रखना, आगे निसकर्स, अंतते, अधारिकाव से ही निकलता है, जो हमारा कंक्लोजन है, वो लास्ट फाइनल हमारे जो प्रिमाइसिस है उसके दवारा ही निकलता है तो यह जो तीनों पॉइंट तीनों के तीनों पॉइंट आप अच्छे से ध्यान में रखना इन में से पहले कोश्चन आई हुए है और यहां पे जैसे की आगे हम बात करें यहां पे एक छोटा सा उधान इनों पर यह अंसर निकालना है निसकर्श यहां पर हमें निकालना है ठीक है तो यह तो क्या है दोस्तों हमारी बेसिक चीज है बेसिक चीजे मैंने आपको बताई है अब मेन मुद्दे पर आते हैं मेन मुद्दा हमारा क्या था कि हमें यह कोश्चन किस तरह से करने है एक सही अब मैं आपको करवाने वाला हूँ, बहुती बढ़िया तरीके से मैं आपको करवाने वाला हूँ, आप अच्छे से इसको सबस पाएंगे, चलिए, अब देखते हैं इसको हम किस तरह से करेंगे, अब देखें इसके इंदर तीन चीज़े हमें ध्यान रखनी है, तीन सकते हैं, पांस तरह के हमारे अर्गेमेंट वेलेड या इनवेलेड हो सकते हैं, देखें, इसके इंदर के नंबर एक पे हम क्या लेके चलते हैं कि एक सही अधहार वाके रुकी इसको थोड़ा सही कर लेते हैं, स्क्रेन को नीचे कर लेते हैं हां जी ये देखे एक सही अधार वाक्य एक गलत अधार वाक्य और एक गलत निसकर्ष वाला तरक क्या होगा वैद हो सकता है अब देखे इसको हम करने की कोशिस करते हैं ये व्यक्ति है ये व्यक्ति कहरा ये एक राइट स्टेटमेंट दे रहा हैं तो ये इसकी बात क्या है? बिल्कुल सही है हमने verify किया office में जाके देखा official डेटा website में जाके चेक किया तो इसकी बात हमें बिल्कुल है सही लगी ठीक है? आगे ये लड़की है ये कह रहा है कि करोना से आज कल के मुकाबले 100 से ज्यादा मोते हुई है ये कह रही है कि आज जो मौत हुई है ना करोना से वो कल के मुकाबले सो ज्यादा मौत हुई है लेकिन हमने देखा कि ये जो लड़की कह रही है ये बात गलत कह रही है ठीक है तो ये गलत कह रही है हमने ओफिशिल डेटा देखा वहां पर हमें पता चला कि ये बात गलत कह र viral नहीं बढ़ रहे ठीक है ये कह रहा कि आज मौत नहीं हुई है और इन्हों ने conclusion ना वह ये निकल ला कि कARON की मामले जो है बढ़ नहीं रहे है तो इनोंने क्या है wrong निसकरश निकाला गलत निसकरश निकाला याने कि इन्होंने कहा भी कोई करोना वरोना के मामले नहीं बढ़ रहे है और सब नॉर्मल है ठीक है यानि कि इसमें एक यहां पे एक वेक्ति सही कह रहा है दूसरी जो लड़की है यानि कि दूसरा इंसान है वो गलत बात कह रहा है तो इन्होंने क्या कहा कि जो निसकर्स है निसकर् दिया ठीक है negative निसकर्ष निकाल दिया तो ये क्या होगा हमारा सही बात होगी यानिकि valid argument ये हमारा होगा क्यूंकि इसके अंदर एक वेक्ति सही कह रहा है और दूसरा वेक्ति गलत कह रहा है तो निसकर्ष हमारा क्या है वो गलत आ सकता है wrong निसकर्ष हमारा आ सकता है ठीक है आई बात समझ में, तो ये क्या होगा हमारा valid argument होगा, सही बात इसको हम बोलेंगे, ठीक है, मैं उमीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ, जहां पे एक अधारवा के सही हो, दूसरा अधारवा के गलत हो, और निसकर्ष हमारा गलत निकले, ठीक है, तो भी हमारा कया है, argument valid माना जाएगा, ठीक है, याणि के हमने इसकी बात को सही मान लिया, और इसी की जुरी हमने, निसकर्ष जो है, वो निकाला, रोगो, और उस वजए से हमारा argument क्या होगा, valid माना जाएगा, ठीक है, और आगे हम आगे किस तरह का एक और है हमारा argument इसके अंदर क्या है एक सही अधारवाक्य और एक गलत अधारवाक्य एक सही निसकर्ष वाला तर्ग वैद हो सकता है ठीक है अब देखिए इसके अंदर क्या है एक एक अधारवाक्य राइट एक ये सही अधारवाक्य मालनी हमने दूसरा य गल्ट ये चीज हम उपर भी करके आए हैं कि इस वेक्ति को हमने सही माना इसको हमने गल्ट बाना लेकिन निस्कर्ष हमने क्या निकाला वे क्रोणा के मामले बढ़ रहे हैं अब की बार हमने क्या है को सही माल लिया और इसी से हमने जो मिस्कर्ष है वो positive निकाल लिया ठीक है तो ये क्या होगा सही argument हमारा होगा valid argument हमारा यहाँ पफे होगा ठीक है उमेद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ रहा हो दोस्तों अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आई है तो आप हमें चैट बॉक्स के जरीए भी बता सकते हैं या फिर आप हमें वाटसप नमबर पर भी मैसे से कर सकते हैं और अगर आपको यह नोट्स चाहिए तो दोस्तों आप हमारी एप निमीजिनेट जरूर डाउनलोड करना वहां से आपको इस सभी नोट्स मिल जाएंगे या फिर आप हमारा पेड कोर्श भी जोईन कर सकते हैं और आगे हम बात करते हैं अब देखें नमबर तीन पर हम देखते हैं इसमें किस तरह का आर्गिमेंट होता है देखें दो सही अधार वाक्य है और एक सही निसकर् चलते हैं यह जो व्यक्ति है यह कह रहा कि आज करोना के 10,000 मामले आए इसकी बात भी सही निकली और यह लड़की कह रही है कि आज सो ज्यादा मोत हुई है करोना की कल के मुकाबले इसकी बात भी हम सही मानते हैं और कंक्लूजन भी हम सही निकालते हैं हाँ आज करोना के मा अगर सही कहता या गलत कहता तो भी हमारा आर्गुमेंट सही माना जाएगा ये देखे उपर वाले जो हमारे आर्गुमेंट है ये देखे इसके अंदर एक व्यक्ति हमारा गलत कह रहा है ठीक है यहां पर एक व्यक्ति क्या ये जो लड़की ये गलत कह रही है तो भी हमारा ज निसकर्ष हमारा सही निकलता है तो भी हमारा argument valid माना जाएगा ठीक है आगे हम नंबर चार पे बात करते हैं कि दो गलत अधारवाक्य और एक गलत निसकर्ष वाला तरक भी क्या होगा वैद होगा अब मान के चलते हैं कि यहाँ पे इसकी बात भी रोंग निकल गी यह जो वैक तो भी यह हमारा वैलिड argument होगा यानि कि तीनों के तीनों गलत होने पे भी हमारे हमारा जो आर्गुमेंट होगा ठीक है तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं आगे हम एक और एक्जामपल लेके चलते यहाँ पे नंबर पाच पे हमारा argument जो आता है इसकी बाता है इसके गल्त निसकर्ष वाला तर्क अवैद होगा ठीक है यह most important चीज ध्यान में रखना यह exam के अंदर पूछी जाती है यह पूछा जाता है कि निमलकित में से कौन सा valid नहीं है यह पूछा जाएगा देखिए यह व्यक्ति भी सही कह रहा है ठीक है यह लड़की भी सही कह रही है ल हाँ है और रीयल में सोम होते हुई है और रीयल में हमारे 10,000 मामले बढ़े हैं लेकिन यह जज कहे कि आज करोना के मामले नहीं बढ़ रहे जज इन दोनों की बाक्तों को गलत कह रहा है कि यह दोनों के दोनों गल्त है तो हमारा क्या है जो आर्गुमेंट है इन्वैलिड माना जाएगा आगी बात समझ में यानि कि जहां पर दोनों के दोनों व्यक्ति सही हो और जज यह कहे कि नहीं यह तो गल्त है तो वहाँ पर क्या होगा मारा इन्वैलिड आर्गुमेंट होगा ठीक है आगे हम बात करते हैं अब देखी इसमें एक कोशन करने की कोशिस करते इस से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा एक निग्मनातमक तरक मान्य नहीं हो सकता क्या कहा है इन्वैलिड कौन सा है ठीक है जो वैलिड नहीं हो सकता इसमें देखी इन्वने क्या कहा है option number B इननने दिया है या इसका या इसके अधार वाक्य सही है और निसकर्ष हमा हमारा जज है वो यह कहें है ये यह वही सही है लेकिन जज यह कहें कि यह दोनों के दोनों गलत है तो यह हमारा क्या होगा इन वेलेड आर्गमेंट होगा दक माना जाएगा अ dale ऑर आगे हम बात करते हैं जैसे इसमें भी देख सकते हैं इक निगमनात्मक तरक ऐ प्रमानिक है यदी ये देखी ये कोशन है इसके सभी अधार वाक्य सही उपर तो निसकर्ष गलत हो ये भी वही है अभी अपन करके आए उपर ठीक है तो इस तरह के कोशन है दोस्तों आप ये करके देखना बिल्कुल असानी से आप इनको कर सकते हैं औ और अगर आप इन में और जैसे और ओप्षन के हम बात करें जैसे यही लगा के चलें कोशन नमबर 28 की बात करें इसके अंदर जैसे ओप्षन नमबर 4 को हम छोड़ देते हैं सभी अधार वाक्य सही हो पर तो इसका निसकर्ष गलत हो तो ये चीज क्या है ये तो इसकी रों होगी ठीक है और ओप्षन हम देखते हैं इसके अधार वाक्य और निसकर्ष सभी सही हो तो क्या ये तो वैलिड हो गया ठीक है यानि कि अधार वाक्य भी सही है और निसकर्ष भी हमारा सही है तो ये क्या हमारा वैलिड आर्गिमेंट होगा आगे हम बात करते हैं इसके अधार वाक़े गलत हो पर्ण तु निसकर्स सही हो ठीक है यानि कि अधार वाक़े ऑफ घलत है अधार वाक़े बीवी गलत है और जो जजज है हमारा वो कईव यहां यह दोनों के दोनों जूट बोल रहे हैं और वो पोजिटिव रिजल्ट निकाले तो भी हमारा argument क्या है वो validate होगा ठीक है तो उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा आप इस से related जो भी question है वो करके देखना अच्छे से आपको इस समझ में आ जाएगा और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे है हमारा inductive argument है inductive argument का एक बहुत ही अच्छा simple भासा में मैं बताता हूँ inductive argument के अंदर क्या होता है पहले उधारन बताया जाता है और उसके बाद में कोई नियम बनाया जाता है और इसमें देखी एक example देता हूँ आपको जैसे हम छोटे बच्चे होते तो उस टाइम हमें कैसे counting सिखाई जाती थी और कैसे multiplication और minus करना plus करना किस तरह से सिखाई जाता था हमें ऐसे example दिये जाते थे कि आपके पास चार रोटिया हैं एक बकरी आई उसने दो रोटी खा ली तो आपके पास कितनी रोटी बस गी तो हम कहते थे कि दो रोटी बस गी यानि कि वहाँ पे हमें जो चीज हम जानते हैं उनी के दवार हमें सिखाने की कोशिस की जाती थी उधान वहाँ पे दिये जाते थे और वो फिर ऐसे कहते थे कि आपके पास मान के चलिए तीन टोफी है और हमने दो टोफी और दे दी बताइए अब आपके पास कितनी टोफी हो गई हम कहते थे पांच टोफी हो गई तो हम उधान में मजाक मजाक में ही मजे मजे में चीजे सीख लेते थे तो वहाँ पे क्या होता था हमारा आगमन विधी होती थी inductive argument वहाँ पे होता था वहाँ पे क्या होता है इसके अंदर हम विशेश तत्वों के अधार पर समान्य सिधान्त बनाए जाते हैं इसके अंदर सबसे पहले example दिये जाते हैं उसके बाद में हम नियम बनाते हैं और इसमें क्या है we go from specific to journal इसके अंदर हम specific to journal चलते हैं ये चीज आप ध्यान में रखना और इसके अंदर अगर आप difference देखना चाहे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वैसे difference तो इनमें नहीं पूछा गया आज तक फिर भी हम देखना चाहे तो यहाँ पे देख सकते हैं निगमन पदती सिधान्त के अंदरी थे ये क्या है सिधान्त के उपर depend होती है हमने बताया था निगमन मतलब नियम निगमन नियम निगमन के अंदर क्या है पहले नियम बताया जाता है और उसके बाद में हम उसको समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन आगमन के अंदर क्या है? आगमन के अंदर उधान बताया जाता है, ठीक है? तो ये दोनों के दोनों वर्ड सिमिलर है ना, निगमन से नियम और आगमन से उधान, तो इस तरह से आप इसको असानी से समझ सकते है आगमन पधती वास्तू के अंदरित है, और निगमन पधती में समन्ने सिधान्त से विशेश तथे की और जाया जाता है, और इसके अंदर क्या है? कि इस पधती में विशेश वस्तो के गुणों के अधार पर समन्ने सिधान्त बनाया जाते है, ठीक है? निगमन पधती में क कुछ अनुमान से काम लिया जाता है आगवन पदती में केवल तथ्यों को अधार बनाया जाता है यह देखे वैसे इसमें बहुत ज्यादा डिटेल से करने की जरूरत नहीं है और इसमें डिफरेंट्स अभी तक इन्होंने नहीं पूचा हुआ है आगे हम बात करते हैं आगे हैं हमारे मैं आपको दिखाऊंगा आगे किस तरह से इन में से कोश्चन आए आगे की जो वीडी होगी उसके अंदर यह देखे यह कट्री है ट्री को हम समझने की कोशिस करते हैं जो डिडेक्टिव आर्गिमेंट होता है निगमन विधी जो होती है उसके अंदर क्या होता ह यह हमारी या तो वैलिड होगी या फिर हमारी इन वैलिड होगी हमने बात की थी ना उपर या तो यह वैलिड होगा या फिर इन वैलिड होगा यह जो हमारे अधार वाक्य है उसी की उपर डिपेंड करता है ठीक है तो यह क्या है यह या तो वैलिड होगा या फिर इन वैल वी है कि कोई व्यक्ति किसी बात के वारे में सही यानि की ज़्यादा possibility दे रहा है जैसे हम मान के चले यह आदमी है यह आदमी चोर हो सकता है क्योंकि मैंने इसको वहाँ पे एक वर जोट बोलते वे देखा था और यह वहाँ पे एक वर पकड़ा भी गया था चोरी करते वे पकड़ा गया है और यहाँ पे आज जो चोरी हुई है ना इसके अंदर इसका हाथ हो सकता है क्योंकि कल यह चोरी का समान लेके आ रहा था कटर लेके आ रहा था काटने के लिए सटर काटने वाले कटर लेके आ रहा था तो यहाँ पर क्या कि जो हमारे अनमान होते वो strong भी हो सकते और weak भी हो सकते हैं इसके अंदर हम finally यह नहीं कह सकते कि यह सही है या गलत है इसके अंदर या तो जो हमारा argument होगा वो strong होगा या फिर वो weak होगा इस तरह से होता है हमारा inductive reasoning के अंदर argument भी धी के अंदर लेकिन deductive क्या होगा वो हमारा या तो हमारा valid होगा या फिर हमारा invalid होगा ठीक है तो उमेद करता हूँ आपको अच्छे तो उमेद करता हूँ दोस्तों आपको यह अच्छे से समझ में आया होगा और आगे हम बात करते हैं कि जो valid argument होता है वो हमारा sound और unsound होगा अब देखे sound और unsound क्या होता है यह मैं आपको अभी बताने वाना हूँ और जो हमारा strong argument जो होता है वो cogent होगा या फिर uncogent होगा ठीक है इसके बारे में भी हम बात करेंगे अब देखे यह जो term है हमारी यहाँ पर हमने बात की थी sound, unsound, cogent इन तीनों term के बारे में हम बात करते हैं और plus में हमारा strong और weak argument क्या होता है उसके बारे में भी हम बात करते हैं यह देखे सबसे पहले हम बात करते हैं कि sound and unsound deductive argument किसे कहते हैं यह अच्छे से आप ध्यान में दे लिजी क्योंकि exam के अंदर इसमें से question आया हुआ है ठीक है इस deductive argument is sound if and only if it is both valid दोबारा देख लिजी इसको इस deductive argument is sound deductive argument को sound कब बोलेंगे if and only if it is both valid and all of its premises are actually true यानि कि इसकी जो दोनों की दोनों हमारे premises है वो premises और conclusion है हमारा वो valid हो ठीक है वो सारी की सारी चीज़े valid हो और जो premises है हमारी वो actual में right हो actual में हमारी true हो तो ही हमारी वो क्या बोली जाएगी sound argument बोला जाएगा इसके अंदर दोबारा से देख लिजी ये कि जो दोनों की दोनों चीज़े होती हमारी premises और हमारा conclusion वो valid होगा पलस में premises जो होगी वो actual में हमारी true होगी ठीक है तो उसको हम क्या बोलेंगे sound argument बोलेंगे नहीं तो otherwise a deductive argument is unsound अगर ये invalid होती है तो इसको हम क्या बोलेंगे unsound argument इसको हम बोलेंगे और आगे हम बात करते हैं strong argument और weak argument के बारे हम बात करते हैं and inductive argument with a good form the inferential relationship in such that the premises provide provable spot for the conclusion यानि कि वही बात आगे न जिस argument के अंदर हमें उसके valid होने की बहुत ज्यादा संभावना बन रही हो जिसके बारे में हमें काफी सबूत मिल जाए बहुत ज्यादा संभावना बने तो वहाँ पे क्या होगा हमारा strong argument होगा और इसी तरीके से जहाँ पे an inductive argument with a poor form यानि कि वहाँ पे हमें किसी चीज़ के बारे बहुत कम evidence है और कम सबूत है हमारे पास even if the premises are true they would not provide much spot for the conclusion यानि कि वह सही होने के बाउजद वह प्रूव नहीं कर पा रहा है उसके पास ज्यादा सबूत नहीं है हम अच्छे तरीके से उसमें नहीं प्रूव कर शकते कि ये सही है या गलत है तो वहाँ पे क्या होगा हमारा weak argument होगा ठेक है आगी बात समझ में और last में हमारा जो रहता है वो है cogent argument रहता है इसके अंदर क्या होता है similar to the concept of soundness for the deductive argument है यह क्या है कि soundness जो होती हमारे deductive argument के अंदर वैसा ही है यह a strong inductive argument with true premices is termed cognant अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि हमारा जो strong inductive argument होता है inductive argument की बात चल लिए अब inductive argument जो strong होता है और जिसकी premices सारे की सारी true हो premices true हो तो उसको हम क्या कहेंगे cogent argument कहेंगे अब देखिए आपको एक चीज मैं दिखाता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा यहां पर हमने बात की थी कहां पर है कि हाँ यह हमने बात की थी यह देखिए हमारा sound के अंदर हमने क्या बात की थी a deductive argument is sound if and only if it is both valid and all all of its premices are actually true ठीक है deductive argument के अंदर अगर हमारी premices true होती है तो उसे हम क्या कहेंगे sound कहेंगे ठीक है और inductive argument अगर यहां पर inductive argument आ जाता है inductive argument के अंदर हमारी सभी premices true होती है तो उसे हम क्या बोलेंगे कोगेंट आर्गुमेंट बोलेंगे ठीक है आगी बात समझ में मैं उमेद करता हूँ आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा ये टोपिक अगर फिर भी आपका कोई सवाल जवाब है तो आप हमें जरूर जरूर बताना और दोस्तों अगर आपको ये अगर वीडियो अच्छे लगी ना रियल में आपको अच्छे लगी आपका कॉंसेट कलियर हो गया तो दोस्तों आप हमें कॉमेंट वोक्स की जरीए जरूर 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 बताना ताकि हम आगे भी आपको इसी तरीके से श्टडी करवाते रहे आपका एक छोटा सा कॉमेंट दोस्तों हमें बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है हमें आगे काम करने के लिए तो आप सभी दोस्त अपनी अपनी राय जरूर देना अगर वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजि तो वो भी डाउनलोड कर लिजे ताकि आपको सभी श्टडी में टीजिल एक ही जगह पे मिल जाए तो दोस्तों आज के लिए वसे इतना ही थैंक यू वेरी मच बाई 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 तो दोस्तों देर किस बाद की अभी जोईन कीजिए हमारा पेट कोस्त क्यूंकि निमीजी नेट है तो ज्यारफ है